नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आज का खास लव राशिफल। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. एक खास दिन की शुरुआत दिनांक 8 अप्रैल, रेवती नक्षत्र में चंद्रमा है आज, एवं मीन राशि में चंद्रमा है। आज अमावस्या है सोमवती, एवं सूर्य ग्रहण भी लग रहा है, यद्यपि भारत में दृश्य नहीं है। ऐसी स्थिति में आज आपके प्रेम जीवन पर ग्रह नक्षत्रों का असर क्या पड़ेगा, आइए बात कर लेते हैं। मेष राशि, कुछ विवाद एक दूसरे के प्रति दोनों पैदा करेंगे। बारहवें का चंद्रमा है। वृषभ राशि, ओवर एक्सपेक्टेशन आज रिश्ते में परेशानी पैदा करेगा। मिथुन राशि, चीजें बहुत संतुलित हैं, परेशान कतई ना हो। कर्क राशि, जैसा आपने सोचा है उसी के हिसाब से परिणाम आज सामने आएगा। सिंह राशि, अंतरंगता बढ़ेगी, एक दूसरे के करीब आएंगे। कन्या राशि, कुछ किसी अन्य के कारण रिश्ता दूर जा रहा है। तुला राशि, सोच समझकर फैसला लीजिए, परिणाम अनुकूल होगा। वृश्चिक राशि, आज किसी न किसी कारण से डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं। धनु राशि, परेशानियां अब नहीं रहीं, लेकिन आप सब कुछ संभाल सकते हैं। मकर राशि, जैसा आपने विचार किया है परिणाम उसी के हिसाब से निकलकर सामने आएगा। कुंभ राशि, विवादों से बाहर आ ही जाएंगे, जिससे रिश्ते में मधुरता रहेगी। मीन राशि, रिश्ते की बात आज टाल दीजिएगा, वैसे भी ग्रहण लग रहा है तो आज दूरी अनिवार्य है। उपाय क्या करना चाहिए, आज का lovetip मैं बता देता हूं। एक कॉटन में, रुई में थोड़ा सा इत्र लगाएं, 3 बार सूंघते हुए अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लें और इसे किसी पौधे के नीचे डाल दें। काम पूरा। आज के 3 लकी राशियों में नंबर 3 पर आज की लकी राशि है कुंभ राशि, 2 नंबर पर वृश्चिक राशि और 1 नंबर पे आज की लकी राशि वृषभ राशि। सावधान होने वालों में 1 नंबर पर मिथुन राशि, 2 नंबर पर धनु राशि और तीन नंबर पर मीन राशि। आज सावधान रहें, कुछ परेशानियां, चिंताएं पीछा नहीं छोड़ेंगी, आ ही जाएंगी ढूंढते हुए, तो सावधानी रहेगी तो आप निपट लेंगे। अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। गाजियाबाद मुलाकात कर सकते हैं परसों से 10 तारीख से लेकर के 20 तारीख तक, और उसके बाद मुलाकात होगी हमारी आपकी गोरखपुर, पटना, रांची आदि शहर में। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।